हाय फ्रेंड्स, मैं आपकी पूजा Pooja ki rasoighar में आपका स्वागत है। मैं आपके लिए एकदम नई नई kitchen tips लेके आई हूँ जो कि बहुत ही यूज़फुल है। आपको हमेशा पसंद आती है मेरी टिप्स और नई नई टिप्स होती हैं। काम बनाए आसान, घंटों का काम होगा मिनटों में और समय और पैसे दोनों बचने वाले हैं। वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो अपने फैमिली दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नए आए तो चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहली टिप्स, इस तरह से शीशे के पास जो होता है वह गंदा हो जाता है और हम परेशान होते हैं कि कैसे इसे साफ़ करें, क्योंकि इसमें धूल मिट्टी घुस जाती है तो जल्दी निकलती नहीं है और हम परेशान हो जाते हैं कि कैसे साफ़ करें। मैं आपको ऐसी टिप्स बताने वाली हूँ कि बहुत ही आसानी से आप साफ़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने एक छोटा सा कागज़ लिया है। कागज़ और ब्रश की मदद से इसे बहुत ही आसानी से साफ़ करेंगे। आप देख रहे होंगे कितना गंदगी हुआ है, मिट्टी है, पत्ते हैं, सब उड़ के आते रहते हैं। आप ब्रश की मदद से और कागज़ की मदद से आसानी से इसे साफ़ कर सकते हैं। देखिए कितनी गंदगी निकल गई है, एक तरफ का साफ़ हो चुका है। देखिए इसी तरह आप आसानी से पूरा साफ़ कर सकते हैं। देखिए इधर का मैंने साफ़ किया है पहले, और देखिए इस तरफ से आपको साफ़ करके मैंने दिखाया है। आप देख सकते हैं एकदम साफ़ हो चुका है। बहुत ही कमाल की टिप्स है, बहुत ही यूज़फुल टिप्स है, आपको बहुत ही पसंद आएगी। आपका काम होगा आसान, घंटों का काम होगा मिनटों में। इस टिप्स को फॉलो करके आप काम को आसान बना सकते हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से यह साफ़ हो चुका है। यह टिप्स आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। आप देख सकते हैं ये दीपावली के बचे हुए दिए हैं, क्योंकि दिए बच जाते हैं हम फेंक देते हैं क्योंकि ये पुराने हो जाते हैं। आप इसे दोबारा यूज़ कर सकते हैं। मैंने अपने चैनल पे बचे हुए दिए को कैसे दोबारा इस्तेमाल करें वीडियो डाल रखा है, आप जाके देख सकते हैं। देखिए सारी बत्ती मैंने निकाल ली है। देखिए इस तरह से सारी बत्ती निकाल लेना है, सब साइड में कर देते हैं। एक दिए का काम है। और ये रुई की बत्ती भी बहुत ही काम आने वाली है, इसे हम फेंक देते हैं, फेंकिए नहीं। देखिए मैंने इसमें लौंग डाला है और दिया लिया है, क्योंकि इस तरह से बर्तनों में महक आने लगती है, सब्जी वगैरह रखते हैं, इसकी बदबू निकल जाएगी। बहुत ही आसान तरीके से कुछ भी सामान रखते हैं कभी स्मेल आने लगती है, लेकिन आप इस तरह से जब दिए को जलाएंगे लौंग वगैरह डाल के तो इसमें से बदबू निकल जाएगी। देखिए पहले इसे जला लेते हैं अच्छी तरह। देखिए अब इस तरह से यह जब बुझ जाए तब इसमें ढक्कन लगा देना है, ताकि जो स्मेल है इसमें की उड़ जाए या पहले जैसा हो जाएगा। आप कुछ भी इसमें रखेंगे तो बिल्कुल महक नहीं आएगी, यानी इस बदबू नहीं आएगी, जो भी स्मेल है सब ख़त्म हो जाएगी। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। इस तरह का माला सभी के घर में बचा होगा, क्योंकि दीपावली ख़त्म हुई है, त्यौहार इसमें माला पूजा का लगता ही लगता है और ढेर सारे माले हो जाते हैं, या हम सजाते हैं घर को तो भी इस तरह से माला बच जाता है। फूल आप फेंकिए नहीं। देखिए ये जो तोड़ा है मैंने गेंदे का फूल, उसमें सीड होती है। ये सीड महंगे महंगी हम मंगाते हैं ऑनलाइन, लेकिन यह घर में ही आपको मिल जाएगा। इसे आप फेंक देंगे, फेंकिए नहीं, इसे तोड़ के आप इस तरह से इकट्ठा कर लें। ये सारी सीड है जो इसमें काली काली होती हैं। आखिर हम माला को फेंक देते हैं, फेंकिए नहीं, इसमें ढेर सारे बीए होते हैं। गेंदे का फूल आप दोबारा लगा सकते हैं। इस तरह से देखिए सीड को इकट्ठा कर लेते हैं। ये सारे इसमें बीए हैं गेंदा के फूल के। और जब इस बीए को इस तरह से आप डाल देंगे और ऊपर से मिट्टी डाल देंगे। देखिए गेंदे का फूल मैंने तोड़ लिया है और तोड़ने के बाद इस गमले में डाल दिया है। और ऊपर से मिट्टी डाल दीजिए और थोड़ा सा पानी, या फिर से नए पौधे निकल आएंगे। गेंदा के नए नए पौधे तैयार हो जाएंगे और फिर से आप दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं। आखिर आप फेंक देंगे, फेंकने से कुछ भी नहीं मिलेगा। और इस तरह से इस्तेमाल करेंगे, नए नए पौधे फिर से मिलेंगे और फिर से फूल निकलेंगे, आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। यह वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें। Subscribe के नीचे घंटी है यानी बेल आइकन, उसे ज़रूर दबाएं ताकि आपको नया नया वीडियो देखने को मिले। मेरे चैनल पर वेज नॉन वेज दोनों रेसिपी है, टिप्स kitchen tips ढेर सारी है और सफाई पे अनेक वीडियो है। आप देख सकते हैं मैंने बोतल ले रखी है, इसे बीच में से देखिए गर्म करके मैंने चाकू से काट लिया है। इस तरह से दो भाग में बांट लेना है। कोई भी बोतल आपको मिले इस तरह की छोटी तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए यह दोनों अलग-अलग हो गया है। कुछ लोग बाहर सर्विस करते हैं, उन्हें लोई बनाना नहीं आता, यानी रोटी गोल नहीं हो पाती है। मैं आपको ऐसा तरीका बता रही हूँ कि इस तरह से देखिए आटे को इस तरह से कर दीजिए और बोतल की मदद से आप लोई एकदम गोल गोल बना सकते हैं। देखिए ये जो नीचे, नीचे वाला भाग है इसमें आटा लगा लेना है, देखिए इस तरह से। और जब इस तरह से आप काटेंगे तो लोई एकदम गोल होगी। जब आप रोटी बनाएंगे तो एकदम गोल गोल रोटी बनेगी। देखिए कितनी आसानी से एकदम गोल गोल हो गया, एक बराबर लोई बनेगी। आपको बड़ा छोटा नहीं बनाना पड़ेगा, बहुत ही आसानी से इस तरह से कट जाता है और गोल गोल लोई बन जाती है। जो बच्चे बाहर सर्विस करते हैं उन्हें रोटियां नहीं बनाना ही आती है, कभी बड़ी हो जाती है कभी छोटी हो जाती है। तो जब आप इस तरह से बोतल की मदद से लोई करेंगे होगी और रोटी भी गोल गोल बनेगी। बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही कमाल की टिप्स है। मुझे यकीन है आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। ये आप देख सकते हैं मैंने इसमें चाय पत्ती डाल के पानी खौला लिया है और थोड़ा सा डिटर्जेंट डाला है और इसमें एक चम्मच मैं हल्दी डाल रही हूँ। इससे बहुत ही कमाल का क्लीनर बनता है। इससे आप सोना पीतल कोई भी ज्वेलरी हो आसानी से साफ़ कर सकते हैं।
क्योंकि सोने का सामान हम सोनार को देते हैं तो डर बना रहता है और इसे घर में आप आसानी से साफ़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यह सोने का कंगन है। सोने का या पीतल का कोई भी सामान आप आसानी से इस क्लीनर से साफ़ कर सकते हैं। कोई भी ज्वेलरी हो बहुत ही आसानी से कुछ ही मिनटों में साफ़ हो जाती है, क्योंकि आजकल सोना बहुत ही महंगा है। सोना हमेशा हम संभाल के ही रखते हैं, लेकिन आप सोनार को देंगे तो सोनार झाड़ लेगा। और जब आप इस क्लीनर से घर में ही साफ़ कर लेंगे तो आपके समय और पैसे दोनों बचने वाले हैं। आप देख सकते हैं क्लीनर तैयार हो चुका है। अब इसमें कुछ नहीं करना है, सारा इसमें डाल देना है। देखिए इस तरह से सोने का या पीतल का जो भी आपके पास ज्वेलरी हो आप इसमें डाल दीजिए। डालने के बाद इसे कुछ देर इसमें छोड़ देना है, दो से तीन मिनट। बहुत ही आसानी से यह साफ़ हो जाता है। देखिए दो मिनट हो चुके हैं, आप खुद देख सकते हैं एकदम नए जैसा चमकने लगा है, क्योंकि सोना इसी तरह चमकता है, धूल मिट्टी लग जाती है तो वह गंदा लगने लगता है। आप देख सकते हैं नथ भी एकदम चमक चुकी है। कोई भी ज्वेलरी बहुत ही आसानी से आप साफ़ कर सकते हैं। इसे आप नहीं भी रगड़ेंगे तो भी यह साफ़ हो जाएगा। सिर्फ इसमें डालना है इस पानी में और डाल के आप निकाल लीजिए। पीतल के कंगन हो या पीतल की ज्वेलरी या सोने की कोई भी सामान हो, बहुत ही आसानी से यह साफ़ हो जाता है। आप देख सकते हैं मैं निकालते जा रही हूँ, पहले से अब में कितना अंतर है। बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाता है। देखिए अंगूठियाँ भी चमक चुकी हैं, क्योंकि धूल मिट्टी लग जाती है तो यह काला पड़ जाता है, लेकिन आप जब इस तरह से हल्के हाथ से इसे करेंगे तो बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाएगा। ज़्यादा नहीं रगड़ना है क्योंकि यह नाजुक होता है, मीना वगैरह निकलने का डर है, इसलिए आप हल्का से इस तरह से कर सकते हैं। अब यह साफ़ हो चुका है, आप इसे पानी से धो लेना है और कुछ भी नहीं करना है। देखिए मैं पानी से धो के ले आई हूँ, आप देख सकते हैं कितना चमकने लगा है। आप अपने समय और पैसे दोनों बचा सकते हैं और ज्वेलरी भी एकदम साफ़ हो चुकी है, इसमें कोई नुकसान नहीं होता है, आपका फ़ायदा ही है। घर के सामान से आप अनेक ज्वेलरी साफ़ कर सकते हैं। यह टिप्स आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो अपने फैमिली दोस्तों में ज़्यादा से ताकि उन्हें भी हेल्प मिल सके और काम हो सके आसान। जय हिंद, जय भारत। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, मेरा चैनल देखते रहें। बाय।